नमस्कार दोस्तों, मैं हूं doctor Amit Maheshwari, business trainer, corporate trainer, motivational speaker and CEO Metas Overseas Limited. आज जिस विषय पर हम बात करने वाले हैं ना, बहुत सारे लोग इस पर पूर्ण रूप से विश्वास करते हैं और कुछ लोग इसको अंधविश्वास मानते हैं। इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, केवल इस बात को हम सीखेंगे और समझेंगे अपनी जानकारी को बढ़ाने के लिए। और यदि आप इस पर विश्वास करते हैं तो ये आपके लिए कारगर होगा, और यदि आप विश्वास नहीं करते तो ये केवल जानकारी के रूप में आप इस वीडियो को ज़रूर देखिए। आज हम बात करने वाले हैं law of attraction के बारे में। और law of attraction हमें ये बताता है कि जिस तरह के विचारों को हम सोचते हैं, समझते हैं, उन पर विचार करते हैं, वैसा ही हमारा भाव बनता चला जाता है। law of attraction को समझने के लिए ये समझना बहुत ज़रूरी है कि इस ब्रह्मांड में ना हर तरह की चीज़ें हैं, हर तरह की तरंगें बह रही हैं। आपका माइंड का फ्रीक्वेंसी किस तरह से उन तरंगों को कैच करता है, उसी के हिसाब से ये निर्णय होता है कि आप अपनी लाइफ में कहाँ तक पहुँचेंगे। मतलब उदाहरण के रूप में मैं आपको बताऊं, जैसे मान लीजिए आप कार ड्राइव कर रहे हैं और कार ड्राइव करते समय आपने सोचा कि चलो अच्छे गाने सुनता हूं या मैं पुरानी फिल्मों के गाने सुनता हूं, तो आपने एफएम की फ्रीक्वेंसी 92.5 पर सेट की और जैसे ही आपने फ्रीक्वेंसी को 92.5 पर किया, वैसे ही उन तरंगों में से 92.5 की तरंगें आपके रेडियो से मैच कर गई, आपके एफएम से मैच कर गई। ठीक इस तरह से हर व्यक्ति अपने माइंड से कुछ सिग्नल्स को रिलीज़ करता है और इस ब्रह्मांड में ना हर तरह के सिग्नल होते हैं और जैसे सिग्नल वाले व्यक्ति से आप मिलना चाहते हैं, ऑटोमेटिकली वो व्यक्ति आपके संपर्क में आ जाता है। मैंने अपनी लाइफ में ना कभी भी जिम के बारे में नहीं सोचा, तो मेरे फ्रेंड सर्कल में कोई भी ऐसे लोग नहीं थे जो जिम करते थे या उस तरह की बातें करते थे या उस तरह के थॉट प्रोसेस को रखते थे या डाइट की बातें करते थे। मेरे साथ वाले लोग तो हमेशा खाने पीने की बातें करते थे। लेकिन जब मैंने अपने माइंड में एक पिक्चर को डिज़ाइन किया कि मुझे अपनी फिज़िक को चेंज करना है, मतलब जब मैंने अपने विचारों में जिम्नेजियम के बारे में सोचने के लिए अपने विचार बनाए, तो ऑटोमेटिकली मेरे सर्कल में उस तरह के लोग आने लगे। और कहते हैं ना कि कोई भी बिल्डिंग एक बार में नहीं बनती, सबसे पहले उस बिल्डिंग की छवि आपके दिमाग में बनती है और उसके बाद उस छवि को पेपर पर डिज़ाइन किया जाता है और वास्तविकता में वो चीज़ तब बनकर सामने आती है जब वो आपके दिमाग में वो छवि बन चुकी होती है। इसीलिए law of attraction हमें एक बात बताता है। law of attraction कहता है आस्क, आप इस प्रकृति से हर वो चीज़ प्राप्त कर सकते हैं जो आप उससे मांगते हैं। व्हाट यू वांट, आप क्या चाहते हैं, इस यूनिवर्स से उन उस तरह की चीज़ों को मांगना शुरू करें। कहते हैं ना कि ईश्वर की प्रार्थना में बहुत शक्ति होती है। ईश्वर की प्रार्थना हम जिस तरह से करते हैं उस तरह की चीज़, उस तरह के विचार, उस तरह के लोग, उस तरह का माहौल हमारे सामने आता रहता है। इसीलिए जब भी आप ईश्वर से कोई भी चीज़ मांगने के लिए तैयार होते हैं तो उस तरह के सर्कल के लोग आपके लिंक में आना शुरू कर देते हैं। और दूसरी इंपॉर्टेंट बात, केवल चीज़ों को मांगने का इंपॉर्टेंट नहीं है। आपने देखा होगा कई बार कहते हैं ना कि अगर आपने सच्चे मन से प्रार्थना की है तो आपको हर चीज़ मिल जाएगी। मतलब सच्चे मन से प्रार्थना का मतलब है आपने अपने माइंड में बिलीव किया है कि मैं ये काम करना चाहता हूँ, मैं ये अचीव करना चाहता हूँ, मैं इनसे मिलना चाहता हूँ, मैं ये चीज़ें प्राप्त करना चाहता हूँ। और जो चीज़ें आप प्रकृति से मांगते हैं और ठीक वैसा ही बिलीव करते हैं कि मैंने प्रकृति से जो मांगा है, यस we can get, मैं वो चीज़ें प्राप्त कर सकता हूँ, तभी प्रकृति आपको उन चीज़ों को पाने में हंड्रेड परसेंट मदद करती है। इसके बाद अचीव, आप क्या चीज़ अचीव करेंगे, you you will achieve your goal. सबसे पहले आप प्रकृति से हर उस चीज़ को मांगने का प्रयास करें सच्ची भावना के साथ जिसको आप प्राप्त करना चाहते हैं, तभी वास्तविक जीवन में आप उस चीज़ को अचीव कर पाएंगे। ये law of attraction हमें बताता है। और law of attraction एक बात ये भी कहता है, you are the creator of your own destiny. आप ही अपनी डेस्टिनी को डिसाइड करते हैं, आप ही अपने जीवन के गंतव्य स्थान तक कैसे पहुंचेंगे ये आप ही डिसाइड करते हैं। और आप देखते हैं ना कि प्रकृति में हर वो चीज़ है जो आप पाना चाहते हैं, हर तरह के सिग्नल है जिनको आप पाना चाहते हैं, बशर्ते आपके माइंड में भी वैसे थॉट प्रोसेस हों। कई बार आपने नोटिस किया होगा कि किसी व्यक्ति विशेष के लिए हम अपने मन में किस तरह की भावना रखते हैं, ठीक वैसा ही भाव वो व्यक्ति हमें मिलकर हमारे सामने रिप्रेजेंट करता है। इसका मतलब, आइए मैं इस बात को ना एक एग्जाम्पल के रूप में बताता हूँ। आज आप कहाँ हैं इस बारे में आपको पता है। यदि आपके जीवन के कोई लक्ष्य नहीं है, आपके जीवन के कोई टारगेट, कोई गोल नहीं है, तो आप उन्हें प्राप्त भी नहीं कर पाएंगे। और दुनिया में जितने सफलतम लोग हुए ना, उन्होंने अपनी लाइफ के कुछ ना कुछ लक्ष्य, अपने गोल ज़रूर बनाए हैं। आइए इस बात को मैं एक एग्जाम्पल के माध्यम से बताता हूँ। हम में से हर व्यक्ति आजकल किसी भी स्थान पर पहुँचने के लिए नेविगेशन का इस्तेमाल करता है। अब ये नेविगेशन कैसे काम करता है? नेविगेशन भी ब्रह्मांड के इस नियम का अनुकरण करता है। आप कहाँ पर हैं ये बात आपको पता होती है। ठीक उस तरह से जब आप नेविगेशन में कोई भी लोकेशन डालते हैं तो वो लोकेशन डालने के बाद आप कहाँ पर हैं वो आपको एक सिग्नल के रूप में दिखाता है। जैसे मान लीजिए मैंने नेविगेशन में डाला कि मेटास लाइफस्टाइल का शोरूम, तो यहाँ मेरी लोकेशन जो दिखाएगा वो वो लोकेशन दिखाएगा जहाँ पर मैं हूँ, मतलब ये मेरी लोकेशन है, इस समय मैं यहाँ पर स्थित हूँ। यदि आप इस लोकेशन को मोबाइल में चेक करेंगे ना, तो इस लोकेशन के साथ में एक चारों तरफ ब्लू रिंग दिखाई देगी। ये ब्लू रिंग क्या दर्शाती है? ये ब्लू रिंग इस बात को दर्शाती है कि आप कहाँ हैं ये आपको पता है, लेकिन आप कहाँ पहुँचना चाहते हैं इसके बारे में आपको नहीं पता। इसीलिए वो आपको 360 डिग्री में घुमाएगी। मतलब आप अपना गंतव्य स्थान ज़रूर निर्धारित करें, और जब तक आप गंतव्य स्थान निर्धारित नहीं करेंगे वो आपकी लोकेशन के साथ-साथ आपको ब्लू रिंग दिखाएगी। और जैसे ही नेविगेशन में आपने फीड किया आप कहाँ जाना चाहते हैं, तो तुरंत नेविगेशन ने आपकी लोकेशन से कहाँ आप जाना चाहते हैं वहाँ की लोकेशन को यहाँ पर शो कर दिया। देखिए हम कहाँ पर हैं, हम दिल्ली पीतमपुरा में हैं, मेटास लाइफस्टाइल। यहाँ से हम कहाँ जाना चाहते हैं, हम जाना चाहते हैं वाराणसी। तो ये वाराणसी की पूरी की पूरी लोकेशन कि किस रास्ते से हम जाएंगे, दिल्ली से नोएडा, नोएडा से आगरा, आगरा से इटावा, इटावा से और आगे चलते हुए लखनऊ, लखनऊ से सुल्तानपुर, सुल्तानपुर से जौनपुर और वहाँ से सीधा वाराणसी। और ये टोटल डिस्टेंस आठ सौ अट्ठावन, आठ सौ अट्ठावन किलोमीटर का होगा और इस जर्नी को तय करने में चौदह घंटे सात मिनट का समय लगेगा। ये पूरी बात नेविगेशन ने हमें बता दी। ठीक इस तरह से law of attraction काम करता है। हम कहाँ पर हैं और हम कहाँ पर पहुँचना चाहते हैं, जिस तरह के विज़न, जिस तरह के लक्ष्य, जिस तरह के गोल, जिस तरह के टारगेट हम निर्धारित करते हैं, उसी तरह का रोड मैप हमारे माइंड में बन जाता है। और जब हम उस रोड मैप पर चलना शुरू करते हैं तब पता चलता है कि उसे हासिल करने के लिए हमें क्या करना होगा। तो नेविगेशन हमें बताता है कि कहाँ पर हैं और जब हम लक्ष्य निर्धारित करते हैं तो कहाँ हम पहुँचना चाहते हैं, उस डेस्टिनेशन तक पहुँचने में हमें कितना समय लगेगा, ये सारी जानकारी नेविगेशन के माध्यम से हमारे पास पहुँचती है। और यही बात आपके ऊपर लागू होती है कि आप अपनी लाइफ में क्या करना चाहते हैं। फाइन। देखिए, एक बहुत इंपॉर्टेंट बात मैं यहाँ पर आपको बताना चाहता हूँ। तुलसीदास जी ने कहा कि जिनकी रही भावना जैसी प्रभ मूरत देखी तिन तैसी। मतलब आपके मन की भावनाएं जैसी हैं ना, आपके मन के विचार जैसे हैं, वैसी ही डेस्टिनेशन तक आप पहुंचेंगे। ऐसे ही लोगों का साथ आपके साथ होगा और आपके जीवन में वही घटनाएं घटेंगी जिस तरह का विचार आप अपने मन में रखते होंगे। इसीलिए आपका जो विचार है ना, वो बहुत पॉजिटिव होना चाहिए, सकारात्मक माइंडसेट आपका होना चाहिए, तभी आप अपनी डेस्टिनेशन तक ठीक तरीके से पहुंच पाएंगे और अपने जीवन के सभी लक्ष्यों को हासिल कर पाएंगे। क्वांटम फिजिक्स के महान वैज्ञानिक एल्बर्ट स्विट्जर से जब पूछा गया कि लोग अपने जीवन में अपने लक्ष्यों को हासिल क्यों नहीं कर पाते हैं, उसके पीछे कारण क्या है, तो उन्होंने कहा उसके पीछे सबसे बड़ा जो कारण है वो है पावर ऑफ थिंकिंग। मतलब उनकी जो पावर ऑफ थिंकिंग है ना, वो इतनी पावरफुल नहीं है कि वो हंड्रेड परसेंट अपने टारगेट्स को अचीव कर सकें। क्यों? क्योंकि उनकी जो पावर ऑफ थिंकिंग है ना, उसमें कहीं ना कहीं कोई ना कोई डाउट रहता है। कई बार आपने भी देखा होगा, आपके मन में यदि कोई विचार है परंतु उस विचार को लेकर ना आप हंड्रेड परसेंट कॉन्फिडेंट नहीं है, तो वास्तविकता में वो चीज़ भी आपको हासिल नहीं होती है। तो एल्बर्ट स्विट्जर ने ये कहा कि यदि आपके विचार पर आपको विश्वास हंड्रेड परसेंट है तो ये यूनिवर्स की सारी शक्तियाँ आपको आपके विचारों पर अमल करने के साथ साथ उन्हें हासिल करने का सारा रास्ता बता देगी। इसीलिए आपको अपने विचारों पर हंड्रेड परसेंट विश्वास रखना है और जितने भी नकारात्मक विचार हैं उन पर कभी ध्यान नहीं देना, उनको अपने माइंड से अवॉइड करना है। मैं इस बात को एक एग्जाम्पल के रूप में आपको बताता हूं कि आप जब तक अपने लक्ष्य निर्धारित नहीं करेंगे तो आप कहीं भी नहीं पहुंचेंगे। कल्पना कीजिए कि आप एक बस स्टैंड पर खड़े हैं और उस बस स्टैंड पर आप किसी पर्टिकुलर स्थान पर जाने के लिए बस का इंतज़ार कर रहे हैं। आपके सामने एक पहली बस आती है, उस बस पर वो नंबर नहीं लिखा हुआ या वो पता नहीं लिखा हुआ या वो डेस्टिनेशन नहीं लिखी हुई जहाँ पर आप जाना चाहते हैं। आपके सामने दूसरी बस आती है, वहाँ भी वो डेस्टिनेशन नहीं लिखी जहाँ आप जाना चाहते हैं। तो क्या आप उस बस में बैठेंगे? नहीं, आप उस बस में नहीं बैठेंगे। फिर मान लेते हैं आपके पास एक ऐसी बस आती है जिसके ऊपर कोई प्लेट नहीं लिखी, कोई डेस्टिनेशन नहीं लिखी, तो क्या आप ऐसी बस में भी बैठेंगे? नहीं ना, आप ऐसी बस में ही बैठेंगे जिसका गंतव्य स्थान आपके गंतव्य स्थान से मैच करती होगी।
जब तक आप कुछ दूरी के लिए भी ऐसी बस में बैठना पसंद नहीं करेंगे जिसका गंतव्य स्थान निर्धारित नहीं है या जिसका गंतव्य स्थान आपके गंतव्य स्थान से मैच नहीं करता, तो आप अपने जीवन में बिना गोल बनाए, बिना लक्ष्य बनाए, बिना टारगेट सेट किए, बिना ये निर्धारित किए कि आपको कहाँ पहुँचना है, आप कैसे जीवन व्यतीत कर सकते हैं। इसीलिए अपनी लाइफ में अपने लक्ष्यों का निर्माण करें, अपने लक्ष्यों को हासिल करने के लिए अपने माइंड को वो सिग्नल रिलीज़ करें कि वो नेविगेशन के माध्यम से आपको वहाँ तक पहुँचने का सही स्थान बता सके। law of attraction यही कहता है कि आप अपने विजुअलाइजेशन में किस तरह के विचार लाते हैं और किस तरह के विचारों के साथ आप उस पर विश्वास करते हैं और विश्वास करने के बाद आप उनको हासिल करने के लिए क्या प्रयास करते हैं। इसीलिए law of attraction ये कहता है अपनी लाइफ में हर उस चीज़ को अट्रैक्ट करें जिसको आप पाना चाहते हैं और पाने के लिए उस पर पूरा विश्वास करें जैसे वो आपको मिल गई है, और वास्तविकता में आप देखेंगे एक ना एक दिन वो चीज़ आपके पास ज़रूर होगी। मैं आप लोगों से एक बात पूछता हूँ, मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर ये बताएं कि कब आपने अपने मन में किसी विचार को लेकर 100% विश्वास के साथ उसे हासिल करने का प्रयास किया और वो चीज़ आपको हासिल हुई या नहीं हुई। दूसरा, आप अपनी लाइफ में क्या हासिल करना चाहते हैं ये भी मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं, क्योंकि लिखने की जो शक्ति है ना वो आपके सपने को पूरा करने का पहला कदम है। मैंने आपसे कहा था जैसे विचार आप अपने मस्तिष्क में लाते हैं वैसे ही बात आप करना शुरू करते हैं, और जैसे बात आप करना शुरू करते हैं वैसे ही लोगों का साथ आपके पास होता है, और जैसे लोगों का साथ होता है वैसे ही आप लक्ष्य प्राप्त करते हैं। इसीलिए कमेंट बॉक्स में मुझे लिखकर अपने विचारों के बारे में ज़रूर बताएं। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर amit maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।